नमस्कार दोस्तों, आपका एक बार फिर से स्वागत है मेरे किचन में। दोस्तों, आज मैं बनाने जा रही हूँ सबकी मनपसंद चॉकलेट। तो आज हम बनाएँगे फ्रूट एंड नट चॉकलेट। और दोस्तों, अगर आपको आज की मेरी रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। तो चलिए हम शुरू करते हैं बनाना homemadechocolate. दोस्तों, चॉकलेट बनाने के लिए मैंने यहाँ पे लिया है चॉकलेट। ये डार्क चॉकलेट का एक बार लिया है मैंने और ये वाइट चॉकलेट का मैंने दो बार लिया है। आप इस, मैं आपको दिखा रही हूँ कि देखिए आप इस तरीके से ये जो है इसका आप यूज़ कर सकते हैं। डार्क कंपाउंड चॉकलेट है ये और ये वाइट कंपाउंड चॉकलेट है। ये मार्केट में आसानी से अवेलेबल है। और उसके लिए मैंने लिया यहाँ पे कुछ ड्राई फ्रूट्स लिया, जैसे मैंने ड्राई रोस्ट कर लिया है। एक छोटे चम्मच बटर से मैंने इसे ड्राई रोस्ट कर लिया। इसमें काजू है, बादाम है और किशमिश है। और ये मैंने लिया है जो हम बटर स्कॉच आइसक्रीम बनाते समय या बटर स्कॉच केक बनाने में यूज़ करते हैं, कैरामलाइज्ड जो ड्राई फ्रूट है वो मैं इसमें थोड़ा सा यूज़ करूँगी। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, चॉकलेट को हम छोटे छोटे टुकड़ों में कट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, मैंने ये दोनों चॉकलेट को, डार्क चॉकलेट और वाइट चॉकलेट को दोनों छोटे छोटे टुकड़ों में कट कर लिया है। और अब हम, हमें इसे मेल्ट करना है। तो मेल्ट करने का दो तरीका है दोस्तों। आप चाहे तो इसे डबल बॉयलर पर, यानी पानी गर्म करके उसके ऊपर कांच का बाउल या स्टील का बाउल रखकर आप उसे इस पर मेल्ट कर सकती हैं, या फिर इसे आप माइक्रोवेव में पाँच मिनट के लिए मेल्ट कर सकते हैं। तो आज मैं इसे माइक्रोवेव में मेल्ट करूँगी। तो इसे मैं पाँच मिनट के लिए माइक्रोवेव में हाई पे करके इसे रख देती हूँ। देखिए दोस्तों, पाँच मिनट के बाद मैंने इसे माइक्रोवेव से निकाला है। तो ये मेल्ट हुआ है, पर अब इसमें अभी भी लम्स बाकी है। तो अब मैं इसे पाँच मिनट के लिए और माइक्रोवेव में फिर से हाई पे इसे मेल्ट कर लेती हूँ। तो इसे बाद फिर से माइक्रोवेव में डालते हैं। देखिए दोस्तों, हमारा जो चॉकलेट है वो तो अच्छे से मेल्ट हो चुका है। आप देख सकते हैं इसमें बिल्कुल भी लम्स नहीं है। अब हम इसमें मिलाएँगे ये रोस्टेड जो ड्राई फ्रूट्स थे वो इसमें हम थोड़ा सा मिला देते हैं। और इसके साथ ही जो मैंने आपको बताया था ये कैरामलाइज्ड जो ड्राई फ्रूट्स है वो भी हम इसमें मिला देते हैं और इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, मेरे पास इस तरह का सिलिकॉन का मोल्ड है। हम क्या करेंगे, थोड़े थोड़े से जो इसमें से लेकर हम इसमें मोल्ड में डालते जाएँगे। हमें इस सारे मोल्ड को इसी से अच्छे से फिल कर देना है। देखिए दोस्तों, मैंने ये दोनों ट्रे को अच्छे से फिल कर दिया है। आप देख सकते हैं एक वाले ट्रे को, इस ट्रे को मैंने अच्छे से फिल कर दिया है। अब हम इसे एक से दो घंटे के लिए फ्रिज में सेट होने के लिए रख देते हैं। फिर हम इसे निकाल के सर्व करेंगे। दोस्तों, आप जब इसे इसमें फिल करेंगे तो एक बात का ध्यान रखिएगा कि जो लिक्विड है जो हमारा, वो ज़्यादा ठंडा नहीं होना चाहिए। अगर वो ठंडा होगा तो जम जाएगा, फिर आप हम इसे अच्छे से सेट नहीं कर पाएँगे। तो चलिए हम इसे फ्रिज में रख देते हैं।
देखिए दोस्तों, दो घंटे हो चुके हैं और मैंने इसे फ्रिज में से निकाल लिया है। अब हम इसे अनमोल्ड करते हैं। तो सावधानी से हम इसे, ये सिलिकॉन का है तो बस हमें हल्का सा प्रेस करके इसे ऐसे अनमोल्ड कर लेना है। आप देखिए हमारा चॉकलेट कितने अच्छे से बन के तैयार है, आप देख सकते हैं। इसी तरह हम सारे चॉकलेट को अनमोल्ड कर लेते हैं। ये देखिए, इसमें से भी हम अनमोल्ड कर लेते हैं। आप देख सकते हैं सारे चॉकलेट हम निकाल के एक प्लेट में निकाल लेते हैं। देखिए दोस्तों, मैंने सारे चॉकलेट को अनमोल्ड कर लिया है, आप देख सकते हैं। ये दो तरह के डिज़ाइन है और कुछ ये जो जो है चॉकलेट वो मैंने अपने फ्रिज के जो आइस बॉक्स है उसमें जमाया था। देख सकती है थोड़ा अलग डिज़ाइन है। तो जितना मैंने चॉकलेट लिया था, था दोस्तों, उसमें मैंने पच्चीस से तीस चॉकलेट बनाया है और ये बहुत ही आसानी से और बहुत ही जल्दी बन जाता है। आप इसे बना के बच्चों को खिला सकते हैं, आप इसे चाहे तो गिफ्ट भी कर सकते हैं। ये देखिए, ये इस तरह का एक चॉकलेट रैपर मिलता है मार्केट में, आप उससे ला के इस चॉकलेट को इस तरह से करके, ऐसे करके किसी भी शेप में आप इसे फोल्ड करके इस तरह से आप एक चॉकलेट बॉक्स में डालकर आप गिफ्ट कर सकते हैं। आप चाहे तो इसे टॉफ़ी के शेप में भी रैप कर सकते हैं इस तरह से करके, जैसे मार्केट में टॉफ़ी मिलती है उस तरह से भी आप इसे फोल्ड कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं कि देखने में कितना अच्छा लग रहा है, कितना सुंदर लग रहा है दोस्तों। ये रेसिपी बहुत ही आसान है, बहुत ही मज़ेदार है और बहुत ही कम लागत में बहुत अच्छी टॉफ़ी आप घर में बना सकते हैं। तो दोस्तों, आपसे रिक्वेस्ट है कि आप रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा और अपने दोस्तों को, अपने घर में बच्चों को ज़रूर ये खिलाइएगा। और दोस्तों, आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में जाके ज़रूर शेयर करिएगा। तो दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही।